तो दोस्तों क्या ये प्रॉब्लम आपके साथ भी यहाँ पर आ रहा है? जब आप अपना Airtel Mitra app payment bank section को लॉगिन करने जा रहे हो तो यहाँ पर आप लॉगिन नहीं कर पा रहे हो। आपके स्क्रीन पे एक अलर्ट मैसेज यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपको जो अलर्ट मैसेज आ रहा है उसमें लिखा हुआ क्या आ रहा है, यहाँ पर आपको लिखा हुआ आ रहा है दोस्तों unable to send S M S please check your balance try again, यहाँ पर आपको कहा जा रहा है। और यहाँ पर आपको हिंदी में भी लिखा हुआ है बैलेंस चेक कर कर दोबारा एसएमएस भेजने का प्रयास करें। कुछ इस प्रकार से अलर्ट मैसेज यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। और आपका यहाँ पर जो है बैलेंस भी है लेकिन भी आप मैसेज को यहाँ पर नहीं भेज पा रहे हो और आप जो है वेरिफिकेशन नहीं कर पा रहे हो अपना डिवाइस को, तो कैसे आप ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाओगे और यहाँ पर आप कैसे Airtel Mitra app payment bank section के अंदर लॉगिन कर पाओगे, वो मैं आपको आज की वीडियो में पूरा कंप्लीट प्रोसेस बतलाने वाला हूँ दोस्तों। तो अगर आप एक Airtel Mitra app payment bank के रिटेलर हो तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीटली वॉच करना। वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो पर आगे बढ़ते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं आ चुका हूँ मेरे मोबाइल के स्क्रीन के अंदर, जैसा कि आप देख सकते हो लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पर आपको बतलाने के लिए। यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको चेक करके दिखाता हूँ मेरा बैलेंस। यहाँ पर मेरा जो बैलेंस है वो यहाँ पर अभी कितना है। यहाँ पर मेरा जो मेन बैलेंस है, यहाँ पर जो लापू रिटेलर सिम होता है उसमें यहाँ पर मेरा मेन बैलेंस है या फिर नहीं है। मैं यहाँ पर लाइव प्रूफ के साथ आपको दिखा रहा हूँ सारा कुछ, जैसा कि आप देख सकते हो। यहाँ पर जो मेरा बैलेंस है वो अभी के टाइम पे जीरो यहाँ पर शो कर रहा है, जैसा कि आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको जो है मिनिमम यहाँ पर आपका बैलेंस होना चाहिए एक रुपया, एक रुपया कंपलसरी है डिवाइस वेरिफिकेशन के लिए। तो यहाँ पर आपको जो है दस रुपया का रिचार्ज कर लेना है अपना प्रीपेड सिम से, या यहाँ पर आप ऑनलाइन कोई भी वेबसाइट से यहाँ पर रिचार्ज कर लेना दस रुपये का, सात रुपया सैंतालीस पैसा यहाँ पर आपको बैलेंस मिल जाएगा। एक रुपया का ज़रूरत होता है। पहला आपको ये काम कर लेना। दूसरा आपको ये चेक कर लेना है कि यहाँ पर आपका जो मैसेज सेंटर नंबर है वो यहाँ पर सही है, आप यहाँ पे सही स्लॉट से यहाँ पर मैसेज को सेंड कर रहे हो सही सिम कार्ड से। उसके लिए यहाँ पर आपको करना क्या है कि यहाँ पर आपको अपना सेटिंग पे आना है, सेटिंग पे आना है, नहीं तो आप जो है आपका जो इंटरनेट डेटा का कर्सर है उस पर लॉन्ग प्रेस करोगे, जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको यहाँ पर ये रीडायरेक्ट करके आ जाएगा पेज, जैसा कि आप देख सकते हो। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आपका सिम स्लॉट, तो आप यहाँ पे चेक कर लेना। साथ ही साथ आप जो मैसेज सेंड कर रहे हो वो कौन सा सिम से सेंड कर रहे हो मैसेज, वो भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा सिम डैशबोर्ड, तो आप यहाँ पे जो है सिम डैशबोर्ड पे आके एसएमएस से यहाँ पर जो है उससे आप चेक कर लेना सेटिंग को, यहाँ पर आपका ठीक ठाक है या फिर ठीक ठाक नहीं है वो यहाँ पर चेक कर लेना, कंफर्म हो लेना। उसके बाद आपको करना क्या है, बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको मेन बैलेंस रिचार्ज कर लेना है और यहाँ पर मेन बैलेंस रिचार्ज करके फिर से आपको उसी जगह पे आ जाना है। यहाँ पर आपको Airtel Mitra app payment bank section पे और यहाँ पर आपको लॉगिन करना है, दोबारा से प्रयास करना है तो यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। चलिए मैं लॉगिन करके भी आपको दिखा देता हूँ। नीचे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वेरीफाई डिवाइस, तो सिंपली वेरीफाई डिवाइस वाले ऑप्शन पे एक बार टैप करना है। जैसे ही आप टैप करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ अगला पेज ओपन होकर आएगा, इस तरह का देखने को मिलेगा आपको, जैसा कि आप देख सकते हो। यहाँ पर आपको अपना सिम स्लॉट को चेक कर लेना है और सही स्लॉट को यहाँ पर सेलेक्ट करना है, जो आपका लापू सिम जिस पे पड़ा हुआ है उसे यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको सेंड एसएमएस कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं सेंड एसएमएस कर देता हूँ।
जैसे ही यहाँ पर मैं सेंड एसएमएस करूँगा तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर डिवाइस वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो चुका है और यहाँ पर आपका जो है कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आपको दोबारा से लॉगिन वाले ऑप्शन पे टैप करना है। जैसे ही आप दोबारा से लॉगिन वाले ऑप्शन पे टैप करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपका लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पर आपका एयरटेल मित्रा है, पेमेंट बैंक का सेक्शन कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर लॉगिन होकर आ जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर आप अपना एयरटेल मित्रा है पेमेंट बैंक का सेक्शन को लॉगिन कर पाओगे आसान तरीके से। जो यहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ रहा था वो यहाँ पर ठीक कर पाओगे। वीडियो आपको कैसा लगा आप नीचे comment करके बताना। वीडियो अगर आपको पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन कॉल पर प्रेस कर देना। तो चलिए दोस्तों आज के लिए वीडियो में फिर मिलता है किसी नेक्स्ट न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।